तो बाल विकास से कहते किसे हैं? तो पहले शाब्दिक अर्थ जानो। बाल का मतलब क्या हो गया? बालक। अब बालक क्या हुआ? अगर हम आपके या मेरे ज्ञान की बात करें तो बालक क्या होता है? मतलब जवान होने से पहले जो रहता है वो बालक रहता है, जनरल भाषा में अगर मैं बात करूँ। मतलब अगर मैं अवस्थाओं से बात करूं, अवस्थाएं हालांकि मैं बाद में पढ़ाऊंगा अभी, क्यों? क्योंकि पहले मैं बाल विकास का परिचय दूंगा, उसके बाद वृद्धि और विकास का परिचय दूंगा, विकास के सिद्धांतों का परिचय दूंगा, उसके बाद मैं परिचय दूंगा अवस्थाओं का और अवस्थाओं की विशेषताओं का। ठीक है, तो थोड़ा आगे पढ़ेंगे अवस्थाओं का, पर तुम्हें जनरल नॉलेज इतनी होती है। तो शैशवावस्था से किशोरावस्था तक जो प्राणी होता है, मनुष्य होता है, उसे हम कहते हैं बालक। तो बाल विकास में अध्ययन क्षेत्र क्या हुआ? शैशवावस्था से किशोरावस्था तक, पहली बात। ठीक है, दूसरी बात, विकास से क्या मतलब है? विकास से आप एक बात समझो कि परिवर्तन प्रकृति का नियम है, परिवर्तन होते रहेंगे। ठीक है, कुछ ना कुछ परिवर्तन होता ही रहता है आपके जीवन में और आस पड़ोस में, हर जगह कहीं ना कहीं आपको परिवर्तन देखने को मिलता ही है। ठीक है, ऐसे ही मानव है। मानव में स्टार्टिंग में जो है उसका आकार बहुत कम होता है, शारीरिक आकार कम होता है, मानसिक रूप से इतना सक्षम नहीं होता। फिर धीरे धीरे उसकी क्षमताएं बढ़ती जाती हैं और लेटर स्टेज पे फिर उसकी क्षमताएं कम होनी स्टार्ट हो जाती हैं। ठीक है, तो पहले क्या परिवर्तन होते हैं? सकारात्मक, फिर क्या होते हैं? नकारात्मक। तो विकास से क्या मतलब है? सकारात्मक परिवर्तन को ही विकास कहते हैं। मतलब मुझ में अगर कोई परिवर्तन हो और वो सकारात्मक हो, पॉजिटिव हो, तो मेरा विकास हुआ है। मुझ में कोई परिवर्तन हो वो नकारात्मक हो, निगेटिव हो, तो मेरा विकास नहीं हुआ, मेरा आ, मतलब गर्त में चला गया हूँ मैं। तो विकास से समझ गया अर्थ, बाल से समझ गया अर्थ, तो बाल विकास से भी अर्थ आप समझ गए। अब बाल विकास की का अर्थ क्या है ये तो समझ लिया हमने, आवश्यकता क्या है, महत्व क्या है। तो देखो सिगमंड फ्रायड ने एक बात बोली थी, ठीक है, यहाँ लिखा हुआ होगा, प्राणी चार पाँच वर्ष की उम्र में जो कुछ बनना होता है बन जाता है। अब ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसका मतलब क्या? इसका मतलब प्राणी के पहले चार पाँच वर्ष बहुत क्रिटिकल हैं इस तरीके से बाल मतलब उसके फ्यूचर में। यही तो बात बोलना चाह रहे हैं सिगमंड फ्रायड। मनोविश्लेषणवादी सिद्धांत सिगमंड फ्रायड ने दिया था। इद अहम, इड ईगो सुपर ईगो, उसका भी सिद्धांत सिगमंड फ्रायड ने दिया था। व्यवहार में जो क्या कहते हैं अचेतन और अवचेतन मन प्रभावित करते हैं, सिगमंड फ्रायड का ही है। यौन कारक सिगमंड फ्रायड का ही है। ठीक है, चीज़ों की जब वो साथ साथ आते रहेंगे तो चर्चा करते रहेंगे। तो प्राणी चार पाँच वर्ष की उम्र तक जो कुछ बनना होता है बन जाता है, ये परिभाषा आ सकती है। किसका कथन है? सिगमंड फ्रायड का कथन है। इसलिए बाल विकास इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर इनकी बात में हल्की फुल्की भी जान है, वैसे भी हमारी हिंदी भाषा में कहाँ वो है सेइंग कि पूत के पाँव पालने में दिख जाते हैं। ठीक है, तो पालने का क्या मतलब है? चार पाँच वर्ष की उम्र का बालक होगा तभी तो पालना हुआ। तो पूत के पाँव पालने में दिख जाते हैं, ये बात भी इसे सिद्ध करती है कि बाल विकास पढ़ना चाहिए। ठीक है, क्यों पढ़ना चाहिए भी आगे आगे क्लियर होता रहेगा। पहले बाल विकास की परिभाषा लेते हैं। तो बाल विकास बाल विकास वह वैज्ञानिक अध्ययन है जो व्यक्ति जो गर्भ व्यक्ति की गर्भावस्था से किशोरावस्था तक का अध्ययन करता है। इसका क्या मतलब हुआ? देखो इसमें मैंने केवल की पॉइंट्स लिए हैं, की वर्ड्स लिए हैं, ताकि आप परिभाषाओं में ज़्यादा कंफ्यूज ना हो। मैं चाहता बहुत लंबी चौड़ी परिभाषा लिख देता, पर मेन जो चीज़ें है, किसी परिभाषा को याद करने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है कि आपके की पॉइंट्स याद कर लो और मनोविज्ञान से थोड़ा बहुत संबंध बिठा लो अगर ज़्यादा परिभाषाएं हो रही हैं, नहीं तो की पॉइंट्स याद कर लो, परिभाषा याद हो जाएगी। जैसे क्रो एंड क्रो से क्या क्या कही थी, बाल विकास क्या है, बाल विकास की बात कर रहे हैं, गर्भावस्था से किशोरावस्था तक अध्ययन करेगा व्यक्ति का, बस सिंपल सा। उसके बाद जेम्स ड्रेमन ने क्या बोला था, बाल विकास वह है जो जन्म से परिपक्वता तक विकसित हो रहे मानव का अध्ययन करता है। कब से? जन्म से परिपक्व अवस्था, जब तक परिपक्व नहीं हो जाता, किशोरावस्था में की लास्ट लेटर स्टेज में परिपक्व हो जाता है। और इन्होंने परिपक्वता शब्द यूज करा, जन्म से परिपक्वता, इन्होंने गर्भावस्था से गर्भावस्था से किशोरावस्था यूज करा। तो जेम्स ड्रेवन की भी याद हो गई, क्रो एंड क्रो की भी याद हो गई। थॉमसन ने क्या बोला था, बाल विकास हमें ऐसे दिशा की ओर संकेत करता है जिससे हम व्यक्ति को व्यक्ति को उचित निर्देशन देकर सफल व्यक्ति बना सकते हैं। समझ गए? मतलब इन्होंने क्या बोला, बाल विकास का महत्व समझा दिया कि ऐसी दिशा की ओर मोड़ देगा अगर बाल विकास पढ़ोगे जिससे हर व्यक्ति उचित और सफल व्यक्ति बन जाएगा। उचित निर्देशन दोगे उसे तो वो सफल व्यक्ति बन जाएगा। किसकी सही है? थॉमसन की। वर्ड्स को रिलेट करना, बिल्कुल टू पॉइंट कॉपी करने की जरूरत नहीं है परिभाषा को। ये जो वर्ड्स हैं, कीवर्ड्स हैं, ये आएंगे तभी वो उसकी परिभाषा होगी, ठीक है। इसलिए मैं कहता हूँ केवल वर्ड्स कनेक्ट करो, पूरी परिभाषा रटने की जरूरत नहीं है। हरलोक ने क्या बोला था, बाल विकास में क्या होता है कि इसमें विकास अवस्था में जो परिवर्तन होता है ना, उनका अध्ययन किया जाता है। मतलब ये कहते थे कि एक अवस्था होती है उसके विशेष गुण है, दूसरी अवस्था उसके विशेष गुण है। तो जब वो अवस्था चेंज करेगा तो उसमें क्या परिवर्तन होंगे, इसका अध्ययन किया जाता है बाल विकास के अंतर्गत, ठीक है। ये परिवर्तन सकारात्मक है या नहीं, हरलोक ने बोला था। अब इसे कैसे याद रख सकते हो, क्रो एंड क्रो तो गर्भावस्था से किशोरावस्था हो गया, जेम्स ड्रेवन जन्म से परिपक्वता, थॉमसन सफल व्यक्ति थे, ठीक है। और हरलोक ने लोक लगा दिया था हर अवस्था में, ठीक है। विकास अवस्था परिवर्तन, विकास अवस्था के विकास अवस्था में परिवर्तन से जो चेंजेस आते हैं, जो परिवर्तन आते हैं, उनका अध्ययन किया जाता है कि वो ठीक है या नहीं है, सकारात्मक है या नहीं। तो विकास अवस्था परिवर्तन जैसे शब्द जहाँ आएंगे वो हरलोक की परिभाषा हो गई। उचित और सफल व्यक्ति बनाने की अगर बात होगी बाल विकास की सहायता से, थॉमसन की बात होगी, जनता से परिपक्व परिपक्व अवस्था तक विकसित हो रहा है मानव का अध्ययन, जेम्स ड्रेवन, और गर्भावस्था से किशोरावस्था क्रो एंड क्रो, ठीक है। अब बाल विकास का क्षेत्र, बाल विकास में हम पढ़ते क्या क्या है? नंबर पहली बात, हम पढ़ते हैं वातावरण एवं बालक, क्योंकि वातावरण जो है बालक को बहुत प्रभावित करता है। तो बाल विकास का क्षेत्र क्या हुआ, वातावरण, पढ़ना पड़ेगा हमें क्योंकि वो बालक को प्रभावित करेगा, बाल विकास को, ठीक है। दूसरा, व्यक्तिक विभिन्नताओं का अध्ययन। बाल विकास में हम व्यक्तिक विभिन्नताओं का अध्ययन करते हैं कि किस तरीके से एक बालक दूसरे बालक से डिफरेंट है, ठीक है, या विशिष्ट बालक कौन कौन से हैं, उनके लिए क्या विशिष्ट है और किस तरह की उनकी शिक्षा होनी चाहिए, ठीक है, इसका अध्ययन करते हैं, ठीक है। तीसरा, मानसिक प्रक्रियाओं का अध्ययन करते हैं, विकास की जितनी प्रक्रियाएं हैं उनका अध्ययन करते हैं, जैसे प्रत्यक्षीकरण। अभी शब्दों को एक्सप्लेन मैं अभी हाथों हाथ कर दूंगा शब्दकोश में, जो शब्द मुझे लगेगा एक्सप्लेनेशन की जरूरत है वो मैं कर दूंगा, बाकी तुम्हें समझ में नहीं आता तो क्वेरी पूछ ही सकते हो। मानसिक प्रक्रियाएं का अध्ययन करते हैं, जैसे प्रत्यक्षीकरण। प्रत्यक्षीकरण क्या है? मैं अगर कोई बात बोलूं और आप उसे दिमाग में उसकी एक इमेज बना लो, इमेज बना सको, जैसे सेब बन गई इमेज, संतरा बन गई इमेज, ऊँट बन गई इमेज, गधा बन गई इमेज, बन गई इमेज, पप्पू बन गई इमेज, तो वो हो गया आपका प्रत्यक्षीकरण। प्रत्यक्षीकरण में क्या होता है, देखो कोई मेरा दुर्भाव नहीं है <laughs> मैं बस मतलब तुम्हारा इमेज क्या पता ही होगा नहीं हो पप्पू से कि पप्पू पास हो गया, वो वाला चला था ना, वो गाना सा चला था, वो ऐड चला था, पप्पू पास हो गया, ठीक है, तो वो जो है इमेज उसकी भी बन सकती है। मतलब प्रत्यक्षीकरण का मतलब क्या है कि मैं कोई शब्द बोल रहा हूँ, आप उसका प्रत्यक्षीकरण कर सकते हो, ठीक है, आप उसकी इमेज बना सकते हो, तो वो हो गया प्रत्यक्षीकरण। दूसरा, सीखने का अध्ययन करते हैं, ठीक है, किस तरीके से सीखते हैं, क्या क्या सिद्धांत है। कल्पना का अध्ययन करते हैं, कल्पना क्या होती है, कल्पना शक्ति कैसे बढ़ाई जा सकती है, शिक्षा में क्या योगदान है। स्मृति का जो है अध्ययन करते हैं हम। स्मृति किसे कहते हैं? तुम्हें चीज़ें कितनी याद रहती हैं, ठीक है, याददाश्त। चिंतन का अध्ययन करते हैं। चिंतन क्या है? चिंतन और तर्क। चिंतन है जब अपने आप सारे विचार रोक के एक विचार पर ध्यान केंद्रित करो। एक विचार पर ध्यान केंद्रित करना क्या है? अवधान या ध्यान, ठीक है। चिंतन क्या है? उसके बारे में सोचो अच्छे तरीके से। जैसे मैं कहूँ शून्य पर चिंतन करो, तो तुम शून्य के बारे में सोचोगे कि शून्य से गुणा करोगे तो शून्य, शून्य जोड़ दोगे कोई फ़र्क नहीं, ठीक है। मतलब एक तरफ तो गुणा करने से पूरा चीज़ जीरो कर रहा है, एक तरफ जोड़ने से कुछ फ़र्क नहीं है। और समस्या ये है कि जोड़ने को ही हम गुणा कहते हैं, कहते नहीं कहते हैं, याद है नहीं, जोड़ने को ही गुणा कहते हैं। गोविंद सर ने ही पढ़ाया होगा, दो गुणा तीन क्या है? छः। कैसा है? दो प्लस दो प्लस दो बराबर छः। पर ऐसे ही दो में जीरो जोड़ दो कितना है? दो, और दो में जीरो गुणा करो तो कितना है? जीरो। ऐसा क्यों है? जबकि गुणा जो है वो जोड़ का योग है, तो जोड़ पे तो फर्क नहीं पड़ता, गुणा पे क्यों फर्क पड़ता है? अब ये तो मैं मैंने उलझा दिया, <laughs> सोचते रहिए इसमें। तो ये जो चीज़ है इसे इसे हम कहते हैं चिंतन, ठीक है। अब उसके बारे में तुम सोचोगे वो हो गया आपका चिंतन। तर्क क्या हो गया? अगर मैं कोई आपके कोई बात बोलूँ और आप उसके या तो पक्ष में या विपक्ष में विचार रखो, तो वो हो गया तर्क, ठीक है। तर्क समझ गए। चिंतन क्या है? अवधान आपने केंद्रित कर दिया एक विषय पे, और तर्क क्या है? चिंतन कर रहे हैं किसी एक आस्पेक्ट पर उसके, ठीक है, तो या पक्ष में या विपक्ष में, तो वो हो गया तर्क। तीनों चीज़ें एक सी हैं लगभग लगभग, पर तीनों चीज़ें अलग अलग भी हैं। अवधान हो गया एक विषय पर ध्यान केंद्रित करना, चिंतन हो गया उस विषय के बारे में सोचना, तर्क हो गया उस विषय को या तो कटाक्ष करना या से उसके सपोर्ट में बात बोलना।
अच्छा, हम अध्ययन करते हैं बाल विकास में बालक और बालिका के विकास क्रम में क्या अंतर है, ठीक है। बाल विकास, बालक बालिका के मापन का अध्ययन करते हैं, किसका विकास किस तरीके से होता है, क्या अंतर रहता है। उसके बाद बाल व्यवहार और अंत्यक्रिया का अध्ययन करते हैं कि बालक का व्यवहार कैसा होता है और इस व्यवहार के पीछे कारण क्या होता है, क्योंकि हम बाल व्यवहार नहीं समझ पाएंगे तो हमें कई बार दिक्कत हो जाएगी। जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं, वाइगोत्स्की ने बोला था वाक होते हैं तीन प्रकार के, स्पीच होती है तीन प्रकार की। नंबर एक, स्पीच होती है आपकी जो आपकी निजी, मतलब जो आपकी सामाजिक स्पीच होती है, सामाजिक वाक, वो क्या होती है, मतलब आप समाज से इंटरेक्शन करने के लिए जिस स्पीच का इस्तेमाल करते हैं वो सामाजिक वाक। दूसरी होती है निजी वाक, ठीक है, अ, मतलब पर्सनल टॉक्स, पर्सनल स्पीच, उसमें क्या होता है, आप अपने एक्शन डिफाइन करने के लिए खुद बोलते हैं। तीसरी होती है, ठीक है, साइलेंट स्पीच, उसमें क्या होता है, आंतरिक वाक, उसमें क्या होता है, उसमें आप बोलते नहीं हैं फिर भी अपने, अ, बोलते नहीं हैं फिर भी भाषा का प्रयोग करते हैं। अभी कंफ्यूज आ गए होंगे, एग्जाम्पल लेते हैं, जहाँ कंफ्यूजन वहीं एग्जाम्पल। नंबर पहला, सामाजिक वाक। जैसे मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मुझे तुम्हें कोई चीज़ समझानी है, तुमसे इंटरेक्शन करना है, सामाजिक वाक यूज कर रहा हूँ। दूसरा, सामाजिक वाक कौन सी अवस्था में आ जाती है, दो वर्ष की अवस्था में आ जाती है बालक में। तीसरा, दूसरा निजी वाक। आपने कहीं बालकों को देखा है, बालक खेलते हुए अपने ही एक्शन डिफाइन करने के लिए गाड़ियाँ चलाता है तो बोलता है छुक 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 छुक, ये गाड़ी इसमें ठुक गई ठुक गई ठुक गई ठुक गई ठुक गई। अब ऐसा क्यों बोलता है, ठीक है, या मैं जा रहा हूँ मैं जा रहा हूँ मैं जा रहा हूँ मैं जा रहा हूँ मैं जा रहा हूँ, गाड़ी फिसल गई, वो तो उसे दिख भी रहा है ना, वो बोल क्यों रहा है ऐसा, क्योंकि वो अपने ही एक्शन डिफाइन कर रहा है, मतलब खुद को ही निर्देशित कर रहा है कि मुझे अब ये करना है। अब वो इतना विकसित हुआ नहीं है कि वो साइलेंट रूप से कर सके, मतलब जैसे सोचते हम भी हैं कि आज मुझे तीन वीडियो बनानी है, ठीक है, और आज मुझे ये करना है, आप सोच रहे होंगे आज मुझे पुरानी पुरानी सारी वीडियो देख डालनी है, ठीक है। तो ये जो है करते हम आप भी हैं, पर हम क्या करते हैं, हम निजी वाक नहीं करते, हम तीसरी कैटेगरी जो वाक आती है आंतरिक वाक, वो करते हैं, या साइलेंट स्पीच, मतलब सोचते हम भी हैं, भाषा में ही सोचते हैं पर हम बोलते नहीं हैं मुँह से, तो वो भी आंतरिक वाक, ठीक है। तो इन्हीं चीज़ों का हम अध्ययन करते हैं। जैसे अगर आपने बाल विकास पढ़ा होगा, आप समझते होंगे कि निजी वाक जो है वो इंपॉर्टेंट है, अगर वो बोलते बोलते कर रहा है ना कोई काम, तो वो इंपॉर्टेंट है बालक के भाषा विकास हेतु, ठीक है। वाइगोत्स्की जी का है, पर बालक के भाषा विकास हेतु इंपॉर्टेंट है। तो आप तो कुछ नहीं कहेंगे। अब मान लो कोई दूसरा आदमी है, उसने बाल विकास नहीं पढ़ा, तो वो कहेगा कैसे पढ़ाया जा रहा है, चुप। अब उसने ये लाइन कह के उसका भाषा विकास रोक दिया, ठीक है। तो ये क्षेत्र है, ये आवश्यकता, यही महत्व है, ठीक है। बाल व्यवहार का अध्ययन करेंगे और अंत्यक्रिया का अध्ययन करेंगे, किस प्रकार से अंत्यक्रिया करता है बालक। छठे प्रश्न की बात करते हैं समायोजन की, ठीक है। हम समायोजन का अध्ययन करते हैं कि समायोजन, अब पहली बात समायोजन कहते किसे हैं, तो मैंने जैसे मैंने कई बार चर्चा करी है, समायोजन का मतलब होता है घुलना मिलना, कितना घुल मिल रहे हो, ठीक है। चार प्रकार का समायोजन होता है, पारिवारिक, परिवार से कितना घुल मिल रहे हो, संवेगात्मक, अपने संवेगों से कितना कलेक्टेड हो आप, ठीक है, संवेग कितने आपके कंट्रोल में है।
और शैक्षिक मतलब शिक्षा में कितना घुल मिल रहे हो, मतलब आप जो मैं पढ़ा रहा हूँ उससे आप रिलेट कर पा रहे हो, उससे जुड़ रहे हो या नहीं जुड़ रहे हो। और चौथा स्वास्थ्य समायोजन, मतलब आपकी बॉडी से आपका समायोजन कैसा चल रहा है, ठीक है। समायोजन होता है, समायोजन का अध्ययन करते हैं, कुसमायोजन का अध्ययन करते हैं। अच्छा, कुछ विषय हैं, शब्दकोश हैं जो उन्हें जानने जरूरी हैं, जैसे अंत्यक्रिया किसे कहते हैं। कहते हैं ना अंत्यक्रिया करता है बालक, अंत्यक्रिया किसे कहते हैं? जब बालक अपने परिवार, पड़ोसी, अध्यापक, खेल साथी और समाज से समायोजन करने की कोशिश करता है तो कुछ क्रियाएं करता है जिन्हें हम कहते हैं अंत्यक्रिया। समझिए, समायोजन किसे कहते हैं? घुलना मिलने को, ठीक है। समायोजन किसे कहते हैं? घुलना मिलना। एक बात और बता दे रहा हूँ कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसके नोट्स खुद खुद तैयार करो, वो बेटर है, ठीक है। मेरे तैयार करे हुए नोट्स लोगे तब भी मैं दे दूंगा, आप उससे ही पढ़ सकते हो, पर अगर खुद तैयार करोगे नोट्स तो आपको ज़्यादा अच्छा याद रहेगा। ऐसा क्यों है? क्योंकि डॉक्टर मेस थे एक, उनका एक कथन है, कुछ जो परिभाषा है ना या कथन है, मुझे बहुत व्यक्तिगत रूप से पसंद आ जाती हैं, उनका प्रयोग मैं ज़्यादा करता हूँ। जैसे डॉक्टर मेस ने बोला था कि हमारी स्मृति हमारे दिमाग में ना होकर हमारी ज्ञानेंद्रियों में होती है। किसका कथन है? डॉक्टर मेस का कथन है। हमारी स्मृति हमारे दिमाग में ना होकर हमारी ज्ञानेंद्रियों में होती है। मतलब जितनी ज़्यादा ज्ञानेंद्रियाँ चलाओगे उतनी ज़्यादा याद रहेंगी चीज़ें। तो जितनी ज्ञानेंद्रियाँ चलाओगे, पेंसिल से लिखोगे ना, उतना बढ़िया है। स्क्रीनशॉट आप ले लोगे पर उतना याद नहीं रह पाएगा जितना आपने नोट्स बनाए होंगे तब याद रहेगा। कि कुछ चीज़ें हैं, जैसे मैंने यही कथन है डॉक्टर मेस के अनुसार, अभी इंपॉर्टेंट नहीं है पर आ सकता है, क्या कौन जाना है कि नहीं आ सकता। स्मृति में नहीं आ सकता, ये स्मृति में आ सकता है, ठीक है। टी एल एम्स में नहीं आ सकता, ज्ञानेंद्रिय को ज़्यादा प्रयोग करना टी एल एम्स में भी है। तो डॉक्टर मेस का कथन इंपॉर्टेंट हो जाता है ना। अब ये तो मैं मिटा दूंगा, डॉक्टर मेस लिखा मैंने मिटा दिया। अब आप अगर नोट्स बना रहे होते तो डॉक्टर मेस लिख लेते, तो इसलिए कॉपी पेंसिल लेके बैठा करो और लिखता रहा करो, ठीक है। तो अंत्यक्रिया समझ गए, परिवार, पड़ोसी, अध्यापक, खेल साथी और समाज से समायोजन के लिए जो क्रियाएं करता है वो हो गई अंत्यक्रिया। रुचियाँ कितने कहते हैं? रुचियाँ हमारी अर्जित व्यवहार है। रुचियाँ क्या होती हैं? मैं तो आपसे पूछूं आपकी रुचि क्या है, तो आपको जो करना अच्छा लगता होगा, जो आपने व्यवहार अर्जित किया होगा, वो आपकी हुई रुचि। ऐसा तो है नहीं कि मैं आपसे पूछूं भाई आपकी क्या रुचि है, और मेरे हिसाब से जिन जो भी वे लोग देख रहे हैं उनमें से कोई गोल्फ तो खेलता नहीं होगा। अब किसी ने कह दी मेरी रुचि है गोल्फ खेलना, तो ये संभव ही नहीं है। आपने वो व्यवहार अर्जित ही नहीं करा है, आपने वो व्यवहार में ही नहीं लाए हैं उसे, वो आपकी रुचि कैसे हो जाएगी? पहली बात तो ये, रुचियाँ क्या है? अर्जित व्यवहार। आपने वो काम जरूर करा होगा और आपको पसंद भी जरूर आया होगा, तो रुचियाँ अर्जित व्यवहार है, पहली बात। दूसरी बात, रुचियाँ जन्मजात नहीं होती। ऐसा तो है नहीं जन्म से ही आपको क्या कविताएं पढ़ना पसंद था। रुचियाँ क्या है कि आप अर्जित करते हैं, अर्जित व्यवहार है, जन्मजात नहीं होती हैं। ये चीज़ें याद रखना।
अच्छा, एक बात और बात कर लेते हैं, अध्ययन का महत्व क्या है। तो मैंने महत्व की चर्चा तो इसमें एक क्षेत्र में कर ली थी हल्की हल्की, फिर भी और कर लेते हैं। सबसे पहली बात तो हमें विकासात्मक क्रियाओं का ज्ञान हो जाता है, हमें पता चल जाता है कि किस विशिष्ट आयु का क्या विशिष्ट गुण है और उसे किस तरीके से टैकल करना है। जैसे किशोरावस्था में जो प्रॉब्लम्स आती हैं उनकी क्या वजह है, क्योंकि सब में ही आती हैं, वो उस अवस्था का गुण है, ठीक है। या हमें अगर बच्चे को बनाना है बहुत ज़्यादा देशभक्त, तो क्या करना पड़ेगा? कोलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार तृतीय जो स्तर है परंपरा परंपरागत नैतिक स्तर, उसका जो पहला चरण है सामाजिक क्रम अनुरक्षण अभिविन्यास, उसमें क्या होता है, समाज को हमेशा व्यक्ति उस उस अवस्था में जब होता है ना, तो समाज में हमें समाज को हमेशा व्यक्ति अपने परिवार से भी ऊपर रख के चलता है, समाज को अपने परिवार से ऊपर रख के चलेगा। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि वो उस नैतिक अवस्था में है और इस उस टाइम अगर तुम्हारे परिवार के किसी मेंबर ने कोई गलती करी है और कानून व्यवस्था में उसे पकड़वाना तो बच्चे को पकड़वा देगा, अगर वो उस नैतिक अवस्था में होगा, बच्चा अपने परिवार वाले को पकड़वा देगा, ठीक है, या <clears throat> देशभक्ति के लिए कुछ भी कर लेगा, ठीक है। ये किशोरावस्था की अवस्था है। सामाजिक क्रम अनुरक्षण अभिविन्यास, नैतिक कोलबर्ग का नैतिक विकास सिद्धांत, स्तर तीन और अवस्था नंबर पाँच ये है। कोलबर्ग का नैतिक विकास का सिद्धांत की जब चर्चा करूंगा ना, तब मैं बहुत प्यार प्यारे तरीके से अच्छे तरीके से समझा दूंगा उसे मैं। फिलहाल आप ये समझो, इससे आपको क्या हुआ, विकासात्मक क्रियाओं का ज्ञान हो गया कि विकासात्मक क्रिया कौन सी अवस्था में क्या होती है और उसका हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे साढ़े सोलह साल की उम्र से फौज में जाना शुरू हो जाता है एनडीए में, क्यों? उसका रीज़न यही है। एनडीए वाले बहुत साइकोलॉजी का यूज करते हैं। आप अगर एसएसबी भी देने जाओगे ना तो बहुत साइकोलॉजी का यूज करते हैं। खैर, बाल पोषण विधि ज्ञान, ठीक है, आपको बाल के बालक के पोषण की विधियों का ज्ञान हो जाएगा कि बाल पोषण किस तरीके से अच्छा होगा, ठीक है, व्यक्तित्व किस तरीके से आप कंट्रोल करेंगे व्यक्ति का, वो सब वो पता चल जाएगा। व्यवहार नियंत्रण जो हमारी शिक्षा का अल्टीमेट एम है, वो आपको बाल विकास ही सिखाता है, इसलिए बाल विकास जरूरी है, ठीक है। और बाल विकास का अध्ययन हो जाएगा तो भैया अपने बालकों का तुम अच्छे से पालन पोषण कर सकते हो। तो भैया देखो, ये तो उपयोग है ही इसका। अगर आप माता पिता कभी बनोगे और बाल विकास पढ़े होगे अच्छे से तो बहुत अच्छे तरीके से अच्छे माता पिता आप बनोगे, ठीक है। तो ये हो गई बाल विकास का अर्थ, आवश्यकता, क्षेत्र और महत्व की बात। कुछ हमने शब्दकोश भी समझे। अब समझ लेंगे वृद्धि और विकास क्या है, वृद्धि और विकास के कौन-कौन से सिद्धांत हैं, ये समझेंगे।